हेलो दोस्तों, welcome back to my channel. I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो दोस्तों, आज मैं आपके साथ 7 days pimple remove challenge लेकर आई हूँ कि सिर्फ 7 दिनों में कैसे आप पिंपल्स को हमेशा के लिए ख़त्म कर सकते हैं। तो आज मैं आपके साथ 5 टिप्स बताऊंगी जिसे फॉलो करके आप अपने पिंपल्स को गायब कर सकते हैं। बस हॉनेस्टी से आपको इस 5 टिप्स को फॉलो करना होगा। तो दोस्तों, सभी ना पिंपल्स की प्रॉब्लम से बहुत परेशान हैं, सोचते हैं कि कितनी जल्दी इस पिंपल्स को हमेशा के लिए ख़त्म कर दें। तो पिंपल्स होने का कारण क्या है, पिंपल्स क्यों होते हैं? जो हमारे स्किन के पोर्स होते हैं ना, वो बंद हो जाते हैं तो बैक्टीरिया और डेड सेल्स को विकसित करते हैं, जिसके रूप में वो पिंपल्स के रूप में हमारे स्किन पर बड़े बड़े दाने की तरह निकल आते हैं। तो अगर आप मेरे बताए गए टिप्स को हॉनेस्टी से फॉलो करेंगे तो 100% आपके 7 days में ही पिंपल्स गायब हो जाएंगे और धीरे धीरे पूरी तरह से जड़ से ख़त्म हो जाएंगे। बस आपको पूरी वीडियो को वॉच करना होगा और स्टेप बाय स्टेप मेरे बताए गए टिप्स को फॉलो करना होगा, अगर आप सच में अपने पिंपल्स को हमेशा के लिए गायब करना चाहते हैं तो। चलिए जान लेते हैं कि पिंपल्स क्यों होते हैं, हमें ऐसा क्या करना चाहिए जिससे कि पिंपल्स ना हो। तो टिप नंबर 1, आप कितना पानी पीते हो? 1 लीटर, 2 लीटर या 3 लीटर या फिर 1 या 2 ग्लास। तो अगर आप 1 या 2 ग्लास पानी पीते हो तो आपको 100% पिंपल्स की प्रॉब्लम हमेशा रहेगी, कभी आपकी पिंपल्स की प्रॉब्लम ख़त्म नहीं होगी। और अगर आप 2 से 3 लीटर पानी दिन भर में पीते हो तो आपको पिंपल्स होगा ही नहीं। तो पिंपल्स को ख़त्म करने के लिए पानी पीना भी बहुत ज़रूरी है। पानी पीने से आपका ना पिंपल्स की प्रॉब्लम ही नहीं ख़त्म होती, आपकी स्किन पर ग्लो भी आता है और आपका डाइजेस्टिव सिस्टम भी बहुत ही अच्छा हो जाता है, आपकी हेल्थ भी बहुत अच्छी रहती है, आप अच्छे से खाने को डाइजेस्ट कर सकते हैं और आपकी फिटनेस भी बनी रहती है। सिर्फ पानी पीने से ही आपकी आधी से ज़्यादा प्रॉब्लम तो ख़त्म हो जाती है। तो अगर आपको पिंपल्स को ख़त्म करना है तो दिन भर में कम से कम आपको 2 से 2.5 लीटर तो पानी ज़रूर पीना चाहिए। बस आप 1 वीक तक 2 से 3 लीटर पानी पी कर देखिए, आप देखेंगे कि आपके धीरे धीरे पिंपल्स भी गायब होने लगे हैं और आपकी स्किन बहुत ही ज़्यादा ग्लोइंग भी हो जाएगी, आपको नेचुरल ग्लो मिलेगा। सिर्फ पानी पीने से ही आपको अपने स्किन पर फ़र्क दिखने लगेगा। यकीन नहीं होता तो ट्राई करके देख लेना। अगर आपका खाना अच्छे से नहीं पचता है तो पानी पीने से आपका खाना अच्छे से पचने लगेगा। अगर हम खाने को अच्छे से डाइजेस्ट नहीं कर पाते हैं तो भी हमें पिंपल्स हो जाते हैं, इसलिए खाने को अच्छे से डाइजेस्ट होना बहुत ज़रूरी है। उसके लिए आपको ना खाने से 1 घंटे पहले पानी पीना चाहिए और खाने के कम से कम आधे घंटे बाद आपको पानी पीना चाहिए। खाने के बीच में आपको पानी नहीं पीना चाहिए। और दिन भर में आपको मैंने जितना पानी बताया है 2 से 3 लीटर पीना है। तो क्या आप इस टिप्स को फॉलो करने के लिए तैयार हैं? तो चलिए अब देखते हैं कि सेकेंड टिप्स क्या है।
तो सेकंड टिप्स है हेल्दी खाना। आप खाने में क्या खाते हो? और अगर आप चाहते हैं कि आपकी स्किन से पिंपल्स हमेशा के लिए ख़त्म हो जाए, आपकी स्किन बाकी लोगों की तरह भी ग्लोइंग होने लगे, तो आपको हेल्दी खाना खाना होगा। ज़्यादा ऑयली चीज़ें, बाहर के जंक फूड आपको कम कर देना है और धीरे धीरे आपको बिल्कुल भी बंद कर देना है। अगर आप बहुत ही ज़्यादा जंक फूड खाते हो तो आप धीरे धीरे उसको कम करने की कोशिश कीजिए, फिर उसको हमेशा के लिए आप बंद कर दीजिए। इससे आपकी हेल्थ भी अच्छी रहेगी और आपके पिंपल्स की प्रॉब्लम भी गायब हो जाएगी। और आपको ज़्यादा ऑयली खाना भी नहीं खाना है। आप कोशिश कीजिए कि आप अपने डाइट में फ्रूट खाएं, सैलेड खाएं, हरी सब्जियां खाएं और ज़्यादा तली भुनी चीज़ें आप ना खाएं। तो आज से आप हेल्दी खाना खाना शुरू कर दीजिए। तो ये थी मेरी सेकंड टिप्स कि आपको हेल्दी खाना खाना है, बाहर की जंक फूड को बंद कर देना है और ज़्यादा ऑयली चीज़ें भी नहीं खाना है। तो चलिए जान लेते हैं कि थर्ड टिप्स क्या है। थर्ड टिप्स है स्ट्रेस, बहुत ही ज़्यादा तनाव। आप कितना सोचते हो, अगर आप पूरी तरह से नींद नहीं लेते हो तो ये भी आपका पिंपल्स का कारण बनते हैं। तो आपको ज़्यादा स्ट्रेस नहीं लेना है, आपको कम से कम 7 से 8 घंटे तो नींद लेनी है। बस 1 वीक तक आप अपने माइंड को स्ट्रेस फ्री कर दीजिए, आपको 1 वीक में ही फ़र्क दिखने लगेगा। इसके लिए आपको टाइम से सोना पड़ेगा, टाइम से खाना पड़ेगा। आपको स्ट्रेस बिल्कुल नहीं लेना है, क्योंकि ना पिंपल्स होने का बहुत बड़ा कारण है स्ट्रेस। तनाव के कारण भी पिंपल्स बहुत होते हैं। तो आपको आज से ये टिप्स फॉलो करनी है कि आपको बिल्कुल भी स्ट्रेस नहीं लेना है, आपको अपने माइंड को फ्री रखना है, आपको हमेशा हैप्पी रहना है, क्योंकि अगर आप हैप्पी रहोगे ना तो आपकी स्किन भी बहुत ही ज़्यादा ग्लोइंग दिखेगी। तो आप हमेशा खुश रहिए और ऐसी ऐसी चीज़ें कीजिए जिससे आपको खुशी मिले, जिससे आपको बिल्कुल भी स्ट्रेस फील ना हो। तो ये रही हमारी थर्ड टिप्स। तो फोर्थ टिप्स है योगा करना, एक्सरसाइज करना। तो आप अपनी डेली रूटीन में कम से कम 15-20 मिनट तो आपको योगा के लिए, अपने हेल्थ के लिए तो देना चाहिए। आप योगा कर सकते हैं, कोई भी एक्सरसाइज कर सकते हैं, मेडिटेशन कर सकते हैं। इससे आपका माइंड भी अच्छा रहेगा, आपकी हेल्थ भी अच्छी रहेगी और आपकी स्किन भी अच्छी रहेगी। योगा करने से, एक्सरसाइज करने से आपकी आधी प्रॉब्लम तो ऐसे ही ख़त्म हो जाएगी। तो आपको डेली रूटीन में इसको ज़रूर फॉलो करना चाहिए। कम से कम 15-20 मिनट तो आपको अपनी हेल्थ को देना ही चाहिए। इससे आप फिट भी रहेंगे और आपकी स्किन भी ग्लोइंग रहेगी। तो आप ये मेरे 4 टिप्स को ज़रूर फॉलो कीजिएगा। तो ये रही हमारी 4 टिप्स कि आपको डेली 15-20 मिनट तक योगा या फिर एक्सरसाइज ज़रूर करना है और 15 मिनट तक मेडिटेशन भी करना है। इससे आपका माइंड बहुत ही ज़्यादा रिलैक्स भी होगा और आपको बहुत अच्छा फील भी होगा। यकीन नहीं होता तो कल मॉर्निंग में आप इसे अप्लाई करके देखिएगा। तो चलिए अब जान लेते हैं कि 5 टिप्स क्या है। तो 5 टिप्स ये है कि आपको कोई भी केमिकल से रिलेटेड चीज़ें अपनी स्किन पर यूज नहीं करनी चाहिए, चाहे वो फेस वॉश हो या फिर कोई क्रीम हो।
अगर आप कोई क्रीम अपनी स्किन पर यूज करते हो तो अभी तो आपके लिए वो अच्छी है, लेकिन धीरे धीरे ना आपकी स्किन डेड होती जाएगी। आपकी स्किन से धीरे धीरे जो नेचुरल ग्लो होता है ना वो गायब हो जाएगा। अगर आप चाहते हो कि आपकी स्किन हमेशा ऐसी हेल्दी बनी रहे, नेचुरल ग्लो बना रहे, तो आपको ये केमिकल वाली चीज़ें अवॉइड करना पड़ेगा। आप कोशिश कीजिए कि कम से कम आप अपनी स्किन पर केमिकल वाली चीज़ें यूज करें। आप कोशिश कीजिए कि ज़्यादातर आप नेचुरल चीज़ें अपनी स्किन पर यूज करें। इससे आपको नेचुरल ग्लो मिलेगा और आपकी हेल्थ भी अच्छी रहेगी, स्किन भी अच्छी रहेगी और पिंपल्स की प्रॉब्लम तो ख़त्म ही हो जाएगी। तो आपको अपनी स्किन पर फेस वॉश नहीं यूज करना है, आप नेचुरल चीज़ें यूज कर सकते हैं। जैसे कि आप अपने फेस को बेसन से धुल सकते हैं या फिर आप गेहूं का जो आटा होता है ना उससे भी अपने फेस को आप धुल सकते हैं, उससे भी आपका फेस एकदम अच्छे से क्लीन हो जाएगा। और मैं आपके साथ एक वीडियो और शेयर करूंगी जिसमें मैं आपको बताऊंगी कि मैंने जो केमिकल चीज़ें मना की है अब इसकी जगह आप क्या लगा सकते हो। तो मैं नेचुरल चीज़ें आपके साथ शेयर करूंगी। आप अपने घर पर ही नेचुरल चीज़ों से फेस वॉश बना सकते हो, फेस पैक बना सकते हो और मॉइस्चराइज़र भी बना सकते हो। तो सारी चीज़ें मैं दूसरी वीडियो में आपके साथ शेयर करूँगी। तो गाइस ये रही 5 टिप्स। अगर आप 5 टिप्स को हॉनेस्टी से फॉलो करते हो तो 100% आपके पिंपल्स भी गायब हो जाएंगे और आपकी हेल्थ भी बहुत अच्छी हो जाएगी। बस आप अभी से एक डायरी उठाइए और एक पेन उठाइए, आप इस सारी टिप्स को इस डायरी में लिखिए और आप खुद से प्रॉमिस कीजिए कि आप कल से इस टिप्स को फॉलो करेंगे। बस 7 days आप फॉलो करके देखिए, फिर आगे आप खुद ब खुद फॉलो करने लगेंगे, क्योंकि आपको इसका अपनी स्किन पर, अपने हेल्थ पर आपको इसका रिजल्ट दिखना शुरू हो जाएगा। तो आप इस टिप्स को फॉलो कीजिएगा। इसके बाद आप मुझे कमेंट में बताइएगा कि आपको ये वीडियो कैसी लगी और आपके लिए कितनी ज़्यादा ये हेल्पफुल रही। तो अगर आपको मेरी बताई गई 5 टिप्स थोड़ी सी भी हेल्पफुल लगी हो तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें और अगर आपको ऐसी और जानकारी चाहिए तो चैनल को सब्सक्राइब करना भी ना भूलें। मैं फिर मिलती हूँ ऐसे आपके साथ दूसरी वीडियो के साथ जिसमें मैं आपको बताऊँगी कि आप कैसे घर पर नेचुरल चीज़ें बना सकते हैं और अपनी स्किन पर यूज कर सकते हैं। तो मैं फिर मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care and bye bye.